किसान ने दूद बेचने के लिए खरीद लिया 30 करोड रुपे का हेलिकॉप्टर महाराष्ट के भिवंडी में एक किसान जनार्दन भोईयर आज कल अपने इलाके में खूब चर्चा में है क्योंकि उन्होंने हाल ही में डेरी व्योसाय में कदम रखा है और उसके लिए उन्होंने हेलिकॉप्टर खरीज लिया है एक किसान के पास हेलिकॉप्टर सुनकर यकीन होना मुश्किल है लेकिन यह सच है दरसल जनार्दन भोईयर को अपने नए दूद बेउसाय के लिए उन्हें देश के बिभिन स्थानों की यात्रा करने की आवसक्ता होती है इसके लिए उन्होंने आपनी व्यापारी की यात्राओं को सुविधा जनक बनाने के लिए तीस करोड रुपे के हेलिकॉप्टर को खरीदा है अब जनार्दन भोईयर हेलिकॉप्टर में बैट कर इन दवरों को पूरा करेंगे आपको हम बता दें कि जनार्दन भोईयर एक बिंडर भी है और उन्होंने हाल ही में डेरी बेवसाय में कदम रखा है इसके साथ ही खेती के देखभाल और डेरी बेवसाय का कारोबार करने वाले किसान जनार्दन भोईयर आज कल इस हेलिकॉप्टर का ट्राइल भी ले रहे हैं हेलिकॉप्टर को जनार्दन भोईयर के गाउं में रभिवार को परिछण के लिए भेजा गया था जनार्दन ने ग्राम पंचाय सदस्य को अपने हिलीकॉप्टर में सवारी करने की पेशकस की जनार्दन भोईयर ने इस बारे में कहा कि उन्हें अपने डेरी वेवसाय के लिए अक्सर पंजाब, हरियाणार, राजस्थान और गुजरात की यात्रा करनी पड़ती है जनार्दन भोईयर ने बताया कि उन्होंने एक दोस्त के सुझाव पर हेलीकॉप्टर खरीदने का फैसला किया जनार्दन भोईयर ने कहा, मुझे अक्सर अपनी वेवसाय के लिए यात्रा करनी पड़ती है यही कारण है कि मैंने एक हेलीकॉप्टर खरीद आ है मुझे अपने डेरी व्यूसाय की आत्रा और खेती की देखवाल के लिए अक्सर इसकी आउसकता ही होती है